हेलो व्यूअर्स, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं इमरान। आज मेरे पास जो डिवाइस है ये है Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone की फ्यूजन व्हाइट कलर है। जी हाँ दोस्तों, चलिए सबसे पहले इसी स्मार्टफोन को अनबॉक्स करते हैं, डिवाइस को देखते हैं। उससे पहले गाइस आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें। यहाँ पे देख सकते हो बॉक्स कंटेंट क्या कुछ हमें देखने को मिल जाता है। सिम इजेक्टर है, डॉक्यूमेंटेशन है, ट्रांसपेरेंट के इसको पर फोन और इसी बॉक्स के अंदर चार्जर वगैरह दिया गया है। और चलिए फिलहाल इसी फ्यूजन व्हाइट कलर में इसी स्मार्टफोन को देखते हैं। और ये रहा दोस्तों Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone, बहुत ही बढ़िया लुक्स एंड डिजाइन के साथ व्हाइट कलर में ये स्मार्टफोन हमें देखने को मिल जाता है। डिवाइस की जो फर्स्ट लुक है बहुत ही बढ़िया है। स्मार्टफोन देखिए व्हाइट कलर में काफी बढ़िया लग रहा है। स्मार्टफोन की बैक बॉडी में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, साथ में यहाँ पर एलईडी फ्लैश दिया गया है, रेडमी का ब्रांडिंग और 5G भी मेंशन किया गया है। इसी Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone में तीन अलग अलग कलर और तीन अलग अलग वेरियंट है। मेरे पास जो कलर है ये है फ्यूजन व्हाइट कलर। इसके अलावा डिवाइस में फ्यूजन पर्पल और फ्यूजन ब्लैक और दो कलर इसी स्मार्टफोन में मौजूद है। और स्मार्टफोन को चलिए सबसे पहले ऑन करते हैं और बात करते हैं इसी स्मार्टफोन के बाकी फीचर्स के ऊपर। इस डिवाइस में तीन अलग अलग वेरिएंट है, eight G B RAM, two fifty six G B ROM variant, twelve G B two fifty six G B और twelve G B five hundred twelve G B. तीन अलग अलग वेरिएंट और अलग अलग प्राइस रेंज के हिसाब से ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। डिवाइस पूरे तरीके से यहाँ पे सेटअप हो चुका है और डिवाइस के Display देखिए कितना खूबसूरत एक Display यहाँ पे नजर आ रहा है। 3D Curved शेप में इसी स्मार्टफोन की Display यहाँ पे दिया गया है। AMOLED स्क्रीन है, पंच होल कैमरे के साथ में खूबसूरत कलरफुल Display यहाँ पे नजर आ रहा है। 68 बिलियन कलर के साथ में इसी स्मार्टफोन की Display है। 120 हर्ट्ज Refresh rate है, HDR10+ सर्टिफाइड है, 6.67 इंचेस का फुल HD प्लस Resolution के साथ में इसी स्मार्टफोन की Display है। 446 PPI रखा गया है। फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन दिया गया है। ऑलवेज ऑन Display है एंड Display फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ ये स्मार्टफोन है। इसके अलावा डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है प्रोसेसर मीडियाटेक की तरफ से दिया गया है, मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200, काफी एक पावरफुल चिपसेट इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। 2.8 गीगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड के साथ में जो मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 प्रोसेसर है, अल्ट्रा प्रोसेसर बहुत ही बढ़िया है, फोर एन एम बेस, जो गेमिंग एंड स्पीड के मामले में काफी फास्ट होगा। डिवाइस में एंड्रॉइड 13 है, MIUI लेटेस्ट यहाँ पे 14 दिया गया है। डिवाइस में 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। 200 मेगापिक्सल का OIS प्राइमरी कैमरा है। इसके अलावा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा अपर्चर f2.4 के साथ में दिया गया है। डिवाइस में जो बैटरी दिया गया है 5000 मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है। 120 वाट का फास्ट चार्जर भी बॉक्स के अंदर दिया गया है और फास्ट सपोर्ट भी ये स्मार्टफोन करता है। जो 120 वाट का फास्ट सपोर्ट दिया गया है, डिवाइस को चार्ज होने में ओनली 19 मिनट लगेगा। जी हाँ, 100% तक चार्ज हो जाएगा। इसी स्मार्टफोन की अगर वेट के ऊपर बात करूँ तो 199 ग्राम इस फोन की वेट है और जो थिकनेस रखा गया है 8.9 mm थिकनेस है इसी स्मार्टफोन की। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। डिवाइस में तीन अलग अलग वेरिएंट है। इसके जो बेस वेरिएंट है eight G B RAM two fifty six G B ROM, जिसका प्राइस है thirty one thousand nine hundred eighty nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी टू थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। डिवाइस में twelve G B two fifty six G B variant आता है, जिसका प्राइस है thirty three thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी फोर थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। डिवाइस में twelve G B and five hundred twelve G B ROM के साथ में एक वेरिएंट आता है जो अपर वेरिएंट है thirty five thousand nine hundred ninety nine rupees यानी ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है twelve G B and five hundred twelve G B ROM के साथ में। तो ओवरऑल देखा जाए प्राइस रेंज के हिसाब से एक बढ़िया डिवाइस है Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone. मुझे तो खास करके फ्यूजन व्हाइट कलर में काफ़ी बढ़िया डिवाइस लगा। आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। तो ये तो दोस्तों Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone के अनबॉक्सिंग और इस स्मार्टफोन के बारे में उम्मीद है आप सबको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए व्हाइट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।